हेलो फ्रेंड्स, संगीता इस फ्लेवर में एक बाद फिर से आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए ओरियो मिल्क शेक की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि बच्चों को बहुत पसंद होती है तो चलिए अपनी इजी पीजी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं यह मैंने दस ओरियो के बिस्किट ले लिए है मैं इनको क्रीम के साथ ही लूँगी और मैंने मिक्सर जार ले लिया है उसमें मैं इसको डाल देती हूँ और इसको ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है अभी इसमें थोड़े से टुकड़े रह गए हैं, तो कोई बात नहीं है, और थोड़ा सा मैंने पाउडर निकाल लिया है, गार्निशिंग के लिए, अब मैं इसमें आदा गिलास मलाई वाला दूट डालूँगी, और एक टेवल स्पून चोकलेट सीरप डालेंगे, और चार ये दीखे, अच्छे से ग्राइंड कर लिया है हमने इसको, और मैंने एक ग्लास ले लिया है, और मैंने इसको चोकलेट सीरप से डेकृरेट कर दिया है, ये विल्कुल ऑप्शनल है, जो हमने शेक बनाया है, वो हम इसमें सर्व कर देंगे, जो हमने पाउडर निकाला था गार्निशिंग के लिए उससे गार्निश कर देंगे, इस्ट्रो लगा देंगे, तो लीजी फ्रेंड्स, तयार है हमारा कूल कूल और यो मिल्क शेक, इसको बिना बनाना इतना ही जिए, कि इसे बच्चे खुद भी बना सकते हैं, तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फिर मिलती है एक नही रेसीपी केसा, तब तक के लिए बाए बाए